अमूमन शुर्यमुखी के पौधे में एक ही फूल खिलते हैं हलाकि शुर्यमुखी के पौधे की खेती करके किशान काफी बेहतर लाव करा सकते हैं पलामुजिले में इसके खेती को लेकर किसान ट्रैल डूप से भी खेती कर रहे हैं और अगर एक फूल के जब पर एक पौधे में कई फूल खिलने लगे तो वो किसानों के लिए काफी लावदायक और अच्छा मुनाफ़ा वाला खेती हो सकता है कुछ किसान इसको ट्रैल के लिए इस्तेमाल करें तो आईए हम बात करते हैं और जानते कि खेती कैसे कर रहे हैं क्या नम होता है मेरा नम अनुराग्तिवारी है कहां घर मेरा घर रेडमा में है इसकी शुरुआत हमने यूटीब पर देखा तो मुझे भी लगा कि सुरी मुखी का संफ्लावर का खेती किया जाए तो इसके लिए अभी तो एक कठा में हम लगाए हैं लेकिन अगर अच्छा हुआ तो और अगरा में लगाने का सोचे हैं अभी तो लग रहा है कि अच्छा हो रहा है और फुल भी बहुत सारा लगा हुआ है तो देखते हैं आगे पोदे में कितने अभी तो आप देख सकते हैं कि करीबान 25 से 30 पोदे अ考 लगे हुए हैं इसमें और कि लग रहा है कि अच्छा हो रहा है तो आगे भी सोचे हैं कि किया जाए मेरा नाम हुआ डॉक्टर सुधीर कुमार जा कि अच्छी विज्ञान के अंदर पलामो में सेनियर साइंटिस्ट कम हेड हूं मुख्य की घेटी वाचे तो पलामो में पहले बहुत कम मात्रा में हुआ करती थी लेकिंक विज्ञान के द्वारा संकुल प्रतिछंख कारिकरम के तहत करिब 20 सेक्टेर जमीन पर इस बार प्रत कि यहाँ पर रब्षती आराम कि जासकती है क्योंकि इसमें कहांरी ही इसका जो ही अगय है कि आधब कवालिटी को सगता है और इसमें तिल की मातरा भी ज़्यादा होती है मतलब इसमें तेल का उत्पादन इसमें ज्यादा होता है करें 38-40 परसंट की तेल हो निकलता है सब्सक्राइब में और इसकी खेती के लिए इंपुट की और सकता काफी कम होती है एक एक एकड़ खेती करने के लिए आपको केवल अरहाई किलो तीप लगेगा बस अरहाई से त पौधा करें 30 cm के दूरी पर इसको लगा जाता है और आप जब कवका खेत करमी के दिन में पढ़ती राता है धान काटने के बाद आप इसको लगा से है कि एक तो होता है उपेन पॉलिनेटेड जिसमें के भी एस फोटीफोर है और कुछ है प्राइवेट कंपनी द्वारा अगरा गया है शंकर प्रविज मतलब हाइवरीड तो हैवरीड वरीटी की जो बीज है उसको आपको हर साल बदलना पड़ेगा और अगर उपेन पॉलिनेटेड है तो आप पूरा इस पमाल कर सकते हैं तो हैविड वराइटी की जो बीज है वो थोड़ी महगी होती है लेकि उसमें बीजदर भी थोड़ा कम लगता है और आपको उत्पादन ज्यादा मिलेगा इसलिए आजकल तो संफ्लावर में काफी सारी हाइब्रीड है बजार में उपलब्त इस्टिस का उप्योग आप कर सकते हैं हाइब्रीड में लगाएगा तो आपको 20-25 कुंटल परती हेक्टियां में करें दुपना हो जाता है हाइब्रीड में